तो ते ही के कार्य सकल शुभ सिद्ध करें hanuman. hanuman ji उसके सभी कार्यों को सिद्ध कर देंगे। जय सिया राम। सब सुख लय तुम्हारी सरना, तुम रक्षक काहू को डरना। ईश्वर के असंख्य नाम हैं, हनुमान जी के कई नाम हैं, लेकिन हनुमान जी का जो गुणवाचक नाम है, जो उनके गुणों को प्रदर्शित करता है, वो नाम सबके मुख पे हमेशा रहता है। इस संसार में व्यक्ति जब संकटों से घिरता है तो संकट मोचक को याद करता है। हनुमान जी का जो संकट मोचन स्वरूप है, जो संकट मोचक जो नाम है, ये हर भक्त के होठों पे रहता है। और ये भरोसा रहता है कि संकटों में व्यक्ति जब घिरेगा तो एक हनुमान जी हैं जो इन संकटों से उबार लेंगे। जो हनुमान जी के भक्त हैं, हनुमान जी के सहारे बड़े से बड़े कार्य को साध लेते हैं, बड़े से बड़े कार्य में उतर जाते हैं। निश्चय के साथ ये भरोसा होता है कि हनुमान जी उस कार्य में सफलता अवश्य दिलाएंगे, संकल्प सिद्धि जरूर करेंगे। हनुमान जी के तो कई पाठ हैं, उसमें एक जो सबसे शीघ्र फलदायी पाठ है उसमें बजरंग बाण भी है। लेकिन बजरंग बाण जो पाठ है, जो हनुमत प्रेम के पथिक है, जो हनुमत प्रेमी है, जिनका हनुमान जी से प्रेम है, वो थोड़ा इस पाठ को करने से बचते हैं, क्योंकि इसमें शपथ दिलाई गई है प्रभु राम की। और जैसे जैसे प्रेम बढ़ता है हनुमान जी के प्रति, और ये प्रेम का नियम है, ये प्रेम का सिद्धांत है कि व्यक्ति अपनी इच्छा पूर्ति के लिए जिसके प्रति उसका भाव है, जिसके प्रति उसका प्रेम है, उसको कोई बड़ी सौगंध नहीं देता, बड़ी शपथ नहीं देता। यही कारण है कि जब किसी साधु महात्मा से मुलाकात होती है, बातचीत होती है, वो हमेशा कहते हैं कि बजरंग बाण करने की आवश्यकता क्या है, hanuman chalisa से ही सब मिल जाएगा। लेकिन जब हम पूछते हैं कि इसकी रचना तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने की है, बहुत सारे भक्त कहते हैं कि गोस्वामी जी ने जब रचना की है तो इस पाठ को हमेशा करने में क्या दिक्कत है। तो महात्माओं का यही तर्क होता है कि ये बातें आपको तभी समझ में आएगी जब आपको हनुमान जी से सच में प्रेम होगा, और नहीं तो जब तक रस्म अदायगी रहेगी कि सुबह जगे, स्नान आदि क्रिया को किया। एक बताया गया है हमारे धर्म में, हमारे संस्कार में कि पूजा पाठ करना चाहिए, दीप जला लिया, अगरबत्ती जला ली, और उसके बाद कुछ देर अगरबत्ती दिखाई, पूजा पाठ किया, एक hanuman chalisa का पाठ कर लिया और पूरे दिन भूले रहे हनुमान जी को। तो ये रस्म अदायगी जब तक रहेगी तब तक तो बातें समझ में नहीं आएगी, लेकिन जब हम हनुमान जी से निकटता महसूस करेंगे, हमारा प्रेम जब बढ़ेगा, वैसे वैसे ये बातें समझ में आने लगेंगी कि क्यों जो बड़े संत हैं वो इस पाठ को करने से मना करते हैं। लेकिन हाँ, इतना तय है कि जब स्थिति विकट आ गई हो, जब कोई रास्ता ना सूझ रहा हो, मरता क्या ना करता वाली स्थिति जब पैदा हो गई हो, तब इस पाठ को करें। आखिर व्यक्ति जब संकटों में फंसेगा तो संकट मोचक को तो ही याद करेगा। और प्रेम का नियम एक ये भी है कि उस वक्त प्रेम की अतिशयता में जो भक्त मांग रखता है हनुमान जी के सामने, उसमें कुछ भी अनुचित भी नहीं है। अगर शपथ ही दे दिया गया हनुमान जी को तो अनुचित भी नहीं है। लेकिन तब जब कोई रास्ता न मिल रहा हो, उस स्थिति की बात यह है। क्योंकि गोस्वामी तुलसीदास जी के ऊपर जब तांत्रिक प्रयोग किया गया था, गोस्वामी तुलसीदास जी ने की जो ख्याति फैल रही थी, तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जो उनके इस ख्याति से इत्तेफाक नहीं रखते थे, जलते थे। तो आज से 600 साल पहले उस वक्त तंत्र विद्या के जानकार भी काफ़ी रहे होंगे, तो तांत्रिक प्रयोग किया गया था गोस्वामी तुलसीदास जी पे। और गोस्वामी तुलसीदास जी ने उसके बाद इस मनोदशा में, इस पीड़ा में इस बजरंग बाण की रचना की और हनुमान जी से अनुनय विनय ही नहीं किया, बल्कि उनको शपथ तक दी कि अब आप उठिए, अब आप चलिए, आपको शपथ है राम की। ये बातें गोस्वामी तुलसीदास जी ने की और उसके बाद इसकी रचना की। लेकिन एक दूसरा इसका तात्पर्य ये भी है कि समझने वाली बात है कि जिन तुलसीदास जी को हनुमान जी दर्शन दे चुके हों, इतना बड़ा कार्य हनुमान जी करा रहे हों गोस्वामी तुलसीदास जी से, श्री रामचरित मानस की रचना, घर घर में प्रभु राम का गुणगान इस ग्रंथ के माध्यम से जहाँ होने वाला हो, वो किसी पीड़ा में हो और हनुमान जी उनको पीड़ा में छोड़ दें, ये जो गुण है हनुमान जी का, जो स्वभाव है हनुमान जी का, ऐसा नहीं है। उमा राम स्वभाव जेहि जाना, जो राम के स्वभाव को जानते हैं वो अच्छी तरह जानते हैं कि राम कैसे हैं, राम कितने कृपालु हैं, कितने दयालु हैं। जो हनुमान जी के स्वभाव को जानते हैं वो ये जानते हैं कि हनुमान जी संकट मोचन हैं। तुलसीदास जी संकट में रहे और हनुमान जी संकटों में छोड़ दें, ये हो नहीं सकता। लेकिन जगत के कल्याण के लिए कि आने वाले समय में आने वाली पीढ़ियाँ जब किसी बड़े संकट में फंसे और हनुमान जी के प्रति उसका प्रेम हो तो इस पाठ को करे और उस संकटों से खुद को निकाले। शायद ये हनुमान जी चाहते थे कि जगत के कल्याण के लिए ऐसा कुछ हो।
उसके बाद गोस्वामी तुलसीदास जी ने इस रचना को किया और इस तांत्रिक प्रयोग से खुद को बचाया, हनुमान जी ने रक्षा की। इसलिए जब भी कभी विकट परिस्थिति किसी व्यक्ति के जीवन में आए तभी इस पाठ को करना चाहिए, जब कोई रास्ता न मिल रहा हो तब। क्योंकि जो प्रेम के पथिक हैं इस बात को समझ सकते हैं, बाकी लोग तो कहेंगे कि इसमें दिक्कत क्या है। तो काम निकलवाने के लिए, हनुमान जी से मतलब साधने के लिए अगर इस पाठ को किया जा रहा हो तो हनुमान जी तो उस कार्य को पूरा कर देंगे। लेकिन बहुत सारे संतों ने हमसे कहा कि फिर हनुमान जी दूर होने लगेंगे, कार्य तो हो जाएगा, कार्य तो सिद्ध हो जाएगा। बिना प्रेम के और छोटे मोटे कार्यों के लिए अगर इस पाठ को किया जाए तो वो कार्य तो हो जाएगा, लेकिन हनुमान जी शायद दूर होने लगेंगे। इस बात को ध्यान रखने की आवश्यकता है, क्योंकि गोस्वामी तुलसीदास जी ने जिस परिस्थिति में, जिस मनस्थिति में लिखी, उस पर भी विचार करने की आवश्यकता है। बजरंग बाण पे आगे कड़ियों में हम कुछ बातचीत करेंगे इस पे कि क्योंकि बहुत सारे जिज्ञासाएं भी सामने आई कि बजरंग बाण में आखिर ऐसा क्या है कि कुछ लोग कहते हैं कि विपरीत परिस्थिति में करें, तो इसका एक भावार्थ भी होना चाहिए, ये जानकारी मिलनी चाहिए कि आखिर तात्पर्य क्या है इस पाठ का, क्या कुछ कहा गया है, क्या मांग रखी गई है हनुमान जी से। दूसरा यह है कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने जब पूरे बजरंग बाण की रचना कर ली, उसके बाद ये लगता है कि जो प्रथम जो चौपाई है शायद इसकी रचना की गई है। क्योंकि पूरे बजरंग बाण का निचोड़ अगर हम कहें तो पहले की जो दो चौपाई है ये उसी में समाहित है। गोस्वामी जी लिखते हैं, बजरंग बाण की जब रचना शुरू करते हैं, हनुमान जी के सामने जब अपनी पुकार रखते हैं तो लिखते हैं कि निश्चय प्रेम प्रतीति ते विनय करे सन्मान, ते ही के कारज सकल शुभ सिद्ध करें हनुमान। बता रहे हैं गोस्वामी तुलसीदास जी कि इस बजरंग बाण पाठ को करने के बाद हनुमान जी किनके कार्यों को सिद्ध करेंगे? क्या सबके कार्यों को सिद्ध कर देंगे? जो जो लोग पढ़ेंगे और जो जो उनकी मनोकामना होगी क्या सब पूरी हो जाएगी? उसकी शर्त क्या है? सिर्फ पढ़ देना ही काफ़ी है या इसके पीछे कुछ शर्त भी है कि इस शर्त को अगर भक्त पूरा करेंगे तभी हनुमान जी आपकी बात मानेंगे, आपके मनोरथों को सिद्ध करेंगे। तो गोस्वामी जी शुरू में इसलिए लिखते हैं कि निश्चय, व्यक्ति के मन में निश्चय हो। कई बार व्यक्ति अनिश्चय की स्थिति में रहता है, वो पाठ भी करता है, हनुमान जी की पूजा भी करता है और मन के किसी कोने में यह दबा रहता है कि हनुमान जी सुनेंगे क्या।
हनुमान जी मनोकामना पूरी करते हैं क्या? करके देखते हैं। यानी ये जो डमाडोल वाली स्थिति रहती है, निश्चय अनिश्चय के बीच में झूलने वाले मनुष्यों के मनोरथ सिद्ध नहीं होते। इसलिए गोस्वामी जी कहते हैं कि निश्चय, पहला ही उन्होंने कहा है कि निश्चय प्रेम, और उसके बाद फिर प्रेम भी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने बजरंग बाण की रचना कर दी और कोई भी व्यक्ति बिना प्रेम के इसका पाठ करे और उसके मनोरथ सिद्ध हो जाए, ऐसा भी नहीं है। गोस्वामी जी लिखते हैं कि निश्चय, पहले तो निश्चय हो आपका, दृढ़ निश्चय कि हाँ हनुमान जी संकट मोचन हैं, वो संकटों से उबारते हैं, हम उनकी शरण में हैं, अब कहीं यहाँ से डिगने वाली स्थिति नहीं है। हम जान चुके हैं कि इस पूरे संसार में संकटों से उबारने वाले वाला कोई अगर है तो हनुमान जी हैं। ये दृढ़ निश्चय है। निश्चय प्रेम प्रतीतिते, और इसकी प्रतीति हो, इसका ज्ञान हो, इसका भान हो व्यक्ति को। निश्चय प्रेम प्रतीतिते विनय करे और उसके बाद अनुनय विनय करे। क्योंकि व्यक्ति जब किसी के सामने अपनी मांग रखता है, अपनी व्यथा को रखता है, तो उसके स्वर में एक अनुनय होना चाहिए, विनय होना चाहिए, विनती का भाव होना चाहिए, दीनता होनी चाहिए कि सर्वसमर्थ ईश्वर के सामने हम खड़े हैं, उस जैसा कोई कल्याण करने वाला कोई नहीं और मुझ जैसा कोई पातकी नहीं। इस भाव के साथ नहीं कि मेरे जैसा तो कोई है ही नहीं, हम हैं जो इतने पूजा पाठ करते हैं, आज तक तो हमने किसी का दिल ही नहीं दुखाया, आज तो आज तक तो हमने किसी का अहित ही नहीं किया। इस भाव से नहीं, दीनता के भाव से जब किसी के सामने कोई बात रखी जाती है, मांग रखी जाती है, मांग रखने का तात्पर्य ही है कि अब मेरे किए नहीं होगा, मैं थक गया हूँ, मैं हार रहा हूँ, मेरे किए अब नहीं होगा, इसलिए तो हम हाथ जोड़ते हैं। तो निश्चय प्रेम प्रतीति ते विनय करे सम्मान, और सम्मान के साथ, पूरे मान के साथ, सम्मान के साथ जो विनय करता है हनुमान जी का, पहले निश्चय हो, फिर प्रेम हो, और उसका पूरा बोध हो, उसकी जानकारी हो उस व्यक्ति को, और पूरे विनय करे, दैन्य भाव से विनय करे सम्मान, और हनुमान जी के प्रति अपना पूर्ण समर्पण और सम्मान दिखाए। ते ही के कारज, उसी के कार्य सकल शुभ। सकल यहाँ गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, सकल मतलब सभी, ते ही के कारज सकल मतलब सभी कार्य सिद्ध कर देते हैं। लेकिन एक और शर्त है, ते ही के कार्य सकल शुभ, वो कार्य शुभता लिए हुए भी हो। अगर कार्य शुभ नहीं है, मंगलकारी नहीं है, इसमें किसी का अहित छुपा है, हम इस पाठ के जरिए किसी को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, तब फिर नहीं, क्योंकि हनुमान जी संकट मोचन हैं, मंगल मूर्ति हैं, वो अमंगलकारी शक्तियों का साथ नहीं देंगे। इसलिए ते ही के कार्य सकल शुभ, सिद्ध करें hanuman. उसके बाद हनुमान जी उस व्यक्ति के सभी कार्यों को, जो शुभ कार्य हैं, उसको सिद्ध कर देंगे। इसलिए कई बार कुछ लोग प्रश्न लिख करके भेजते हैं कि आप तो कहते हैं कि हनुमान जी सब कर सकते हैं, सब संभव है हनुमान जी की पूजा से, तो हमारा ये कार्य है, ये क्यों नहीं पूरा हो रहा? तो जब उनसे बातचीत करने का मौका मिलता है तो प्रेम और सम्मान ये तो बाद की बात है। बहुत बार ये होता है कि वो कार्य ही कुछ ऐसा होता है कि नीति विरुद्ध, धर्म विरुद्ध, कानून विरुद्ध होता है। कई बार जब लोगों से बातचीत होती है, ऐसे ऐसी मांगे होती हैं कि वो कहीं से भी उचित नहीं ठहराई जाती जा सकती हैं उसको, और उसके बाद व्यक्ति अपेक्षा रखे कि उन कार्यों को हनुमान जी सिद्ध कर देंगे, तो ये तो लगता है कि जो लोग भी बजरंग बाण का पाठ करते हैं इसके भावार्थ से परिचित नहीं है। इसीलिए गोस्वामी जी जो कह रहे हैं उसके पूरे अर्थ को समझते हुए, उस भाव को जानते हुए, हमारे मनोरथ किस प्रकार के हैं इसके पूरा विश्लेषण, इसकी विवेचना करते हुए उसके बाद जब हम पाठ करेंगे तो ते ही के कार्य सकल शुभ सिद्ध करें hanuman. हनुमान जी उसके सभी कार्यों को सिद्ध कर देंगे। आगे की कड़ी में बजरंग बाण पे हम चर्चा करेंगे, एक एक पंक्तियों की चर्चा हम लोग करेंगे और हनुमान जी से प्रार्थना करेंगे कि जो भी हमारे सकल शुभ जो कार्य हैं उसको हनुमान जी आप सिद्ध कर दीजिए। और एक प्रार्थना और हनुमान जी से, जो कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने hanuman chalisa में ही लिख दिया है कि कुमति निवार सुमति के संगी। हनुमान जी आप कृपा इतनी कर दें कि हमारे मन में कोई कुमति आए ही नहीं, ऐसे वैसे मनोरथ हमारे हृदय में, हमारे मन में आए ही नहीं। हमारे जो मनोरथ हो वो शुभता लिए हुए हो, जगत का कल्याण का भाव उसमें छिपा हो, सबका मंगल हो, इस भाव के साथ हमारे मन में इस तरह के मनोरथ उदित हों और उन सभी मनोरथों को श्री हनुमान जी आप सिद्ध कर दीजिए। तो आगे कड़ी में हम बजरंग बाण पे आगे बात करेंगे। जय सिया राम।